अनुच्छेद 370 और 35 ए को लेकर बारहवें दिन भी Supreme Court में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने सरकार को सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया। Supreme Court ने 2019 में बॉर्डर स्टेट Jammu-kashmir को दो हिस्सों में बांटने की जरूरत पर सरकार से जवाब मांगा और भी कई ऐसे सवाल पूछे गए जिसने सरकार की बोलती बंद कर दी। क्या है खबर, आइए देखते हैं।
Supreme Court ने सीमावर्ती राज्य के विभाजन की आवश्यकता पर सवाल उठाते हुए कहा कि जम्मू और कश्मीर अपने आप में अनोखा नहीं है और पंजाब और पूर्वोत्तर को भी इसी तरह की स्थितियों का सामना करना पड़ता है। अनुच्छेद 370 पर दायर याचिकाओं पर संविधान पीठ में बारहवें दिन भी सुनवाई के दौरान Supreme Court ने केंद्र सरकार पर सवालों की झड़ी लगाई और कहा कि क्या संसद के पास राज्य को केंद्र शासित प्रदेश बनाने की शक्ति है? अगर है तो किस हद तक? अगर यूटी की स्थिति अस्थायी है तो कब तक? Jammu-kashmir में चुनाव कब होंगे? कोर्ट ने कहा कि Jammu-kashmir अपने आप में अनोखा नहीं है। पंजाब और पूर्वोत्तर को भी इस तरह की स्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। सीजेआई ने पूछा कि आपने एक केंद्र शासित प्रदेश रहने क्यों नहीं दिया? Jammu-kashmir और लद्दाख दो क्यों बनाए? जस्टिस संजय किशन कौल ने पूछा कि अगर आप लद्दाख को अलग किए बिना पूरा ही केंद्र शासित प्रदेश बनाते तो क्या असर होता? एसजी मेहता ने कहा कि पहले अलग करना अनिवार्य और अपरिहार्य है। असम और त्रिपुरा को भी पहले अलग कर केंद्र शासित प्रदेश ही बनाया गया था। एक स्टेट को केंद्र शासित प्रदेश नहीं घोषित किया जा सकता। सीजेआई ने कहा कि चंडीगढ़ और पंजाब से ही विशिष्ट तौर पर अलग कर केंद्र शासित बनाकर दोनों राज्यों की राजधानी बनाया गया। केंद्र की ओर से एसजी तुषार मेहता ने Supreme Court को बताया कि Jammu-kashmir को Jammu-kashmir और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित करना एक अस्थायी उपाय है। भविष्य में Jammu-kashmir केंद्र शासित प्रदेश से राज्य के रूप में वापस कर दिया जाएगा। चुनाव के लक्ष्य तक पहुंचने के लिए कदम उठाए जा रही हैं। db live ki report.